हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे एक और बहुत ही अच्छा trick from Vedic maths multiplication का है। जैसा मैं बताता आया हूँ कि मल्टीप्लिकेशन के ऊपर हम ज़्यादा जोर रखते हैं। पहले हमने पार्ट वन किया था, अब हम करेंगे पार्ट टू। और पार्ट टू क्या है? Multiplication of two numbers more than hundred. ठीक है, तो देखते हैं कि कैसे करना है। कोई छोटे छोटे दो नंबर ले लेते हैं। लेट्स से 103 और 100 लेट्स से 8। इनको करना कैसे है, मैं लिख लूंगा 100 प्लस थ्री, इसको लिख लूंगा मैं 100 प्लस एट। ठीक है, मैजिक इन दो नंबर्स में ही है। मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लूंगा, 24 आ जाएगा। दो डिजिट्स मुझे यहाँ पे लिखने हैं। अब मैं इन दोनों नंबर्स को ऐड कर लूंगा, 11 आएगा, 100 प्लस 11 कितना हो जाएगा, 111, and that is the answer. और अब आप ये देखिए कि ये मजेदार होता ही चला जाएगा। लास्ट जो ट्रिक मैंने करवाया था उसमें मैंने बोला था कि आप 25 से 30 सेकंड में कर लेंगे। अब हम टाइम रिड्यूस करने के ऊपर भी काम करेंगे और अब हम कोशिश करेंगे कि इन नंबर्स को हम मल्टीप्लाई करें विद इन 10 टू 15 सेकेंड्स। एक और नंबर लेते हैं और देखते हैं कि क्या वो हमारी हेल्प कर पाता है। नंबर लेते हैं 113 और 104। लेट्स से कुछ थोड़े बड़े नंबर लेते हैं। अब ये आ जाएगा 13। अब देखिए शॉर्टकट करना है और ये आ जाएगा 4। थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू और thirteen plus four seventeen plus hundred, hundred and seventeen. देखिए कितने आराम से ये आंसर आ रहे हैं। एक और नंबर कर लेते हैं, अब थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं। 117 और 109, 17 एंड 9, सेवनटीन नाइन ज़ा वन फिफ्टी थ्री। मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं टेबल्स अब आपको आने चाहिए कम से कम 20 तक। 1 कैरी ओवर हो गया, 17 plus nine twenty six plus one twenty seven plus hundred one twenty seven, and that should be the answer. देखिए कितने आराम से और मजे से हो रहा है ये। जैसा कि मैं आपको शुरू से ही बताता आया हूं कि मल्टीप्लिकेशन में सबसे ज्यादा गलतियां होती हैं स्टूडेंट्स की, और इस ट्रिक के करने के बाद आपको काफी ज्यादा आसानी रहेगी। एक थोड़ा सा ज्यादा मुश्किल नंबर लेते हैं, थोड़ा प्राइम नंबर्स के बारे में बात करते हैं। ठीक है, चाहे ये प्राइम नंबर नहीं है, 3 से डिवाइड होता है पर फिर भी बड़ा नंबर है। ठीक है, और हम कर लेते हैं 113। ठीक है, अब इनको मल्टीप्लाई करना है। देखिए 23 और 13। अगर तो आपके टेबल्स अच्छे हैं फिर तो आप फटाफट से मल्टीप्लाई कर लेंगे, अगर टेबल्स अच्छे नहीं हैं फिर आपको यहाँ पे थोड़ा सा रुकना पड़ेगा।
ट्वेंटी थ्री थर्टीन ज़ा या थर्टीन ट्वेंटी थ्री ज़ा टू नाइनटी नाइन होता है। ठीक है, अगर टेबल्स नहीं अच्छे हैं तो जो मैंने आपको पहले ट्रिक समझाया था वैसे कर सकते हैं। ट्वेंटी थ्री थर्टीन, ठीक है, नाइन आ जाएगा, सिक्स प्लस थ्री नाइन आ जाएगा और ये टू आ जाएगा, तो टू नाइनटी नाइन आ गया। मुझे तो दो ही डिजिट्स लिखने हैं, एक मेरे पास कैरी ओवर आ गया है, इन दोनों को ऐड कर लेंगे थर्टी सिक्स, और ये जो कैरी ओवर है टू, ठीक है, एक नंबर कैरी ओवर आया था, ये जो टू है, सो इसे अब हम लिखेंगे 99 हमारे पास आ गया है, दोनों को ऐड कर लिया, 46, थर्टी सिक्स आया, प्लस टू थर्टी एट आ गया, plus hundred one thirty eight, and that's the answer. ये मल्टीप्लिकेशन अच्छे अच्छे लोग गलत कर जाते हैं अगर हम इसे कन्वेंशनल मेथड से करेंगे, and that too in exams, क्योंकि प्रेशर बहुत होता है। आप इसको करके देखिए और आपको पता चलेगा कि डिफरेंस इन टाइम। अब थोड़ा सा लेवल ऑफ डिफिकल्टी बढ़ाते हैं और एक नंबर लिखते हैं 129 एंड 109, 29 एंड 9। जैसा कि मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं कि आपको मल्टीप्लिकेशन आनी चाहिए। सो 29 नाइन ज़ा 261, तो यहां सिक्स वन आ गया, ये 2 हो जाएगा कैरी ओवर। 29 प्लस 9 कितना आ जाएगा हमारे पास, 38 प्लस टू फोर्टी और प्लस हंड्रेड वन फोर जीरो। मेरे को नहीं लगता कि 5 सेकंड से ज्यादा लगते हैं। कई बार पाइथागोरियन ट्रिपलेट्स या नंबर्स के स्क्वायर्स करने में हमें बहुत परेशानी आती है। जैसे 113 है, अगर मुझे इसका स्क्वायर करना है तो बहुत ज्यादा दिक्कत वाला काम है। मैं एक बार फिर से लिखता हूं, 13 13, 13 का स्क्वायर हमें आता है 69, 1 carry over, 13 plus 13 26 plus 1 27 plus 100 127। देखिए कितनी आसानी से हो रहा है, ठीक है। और ट्रस्ट मी, स्क्वायर्स आप जस्ट किसी भी नंबर का आप नियरिंग 100 बहुत फास्ट निकाल सकते हैं। जैसे मैं एक मुश्किल नंबर लेता हूं 127, 127, 27 इंटू 27, ठीक है। अगर आपको ये स्क्वायर्स आते हैं 729, स्क्वायर्स का वीडियो भी जल्दी ही आपको आ जाएगा। 729, 7 carry over, 27 plus 27 54 plus 7 61 and plus 100 16129, ठीक है। जब स्क्वायर्स का वीडियो आएगा तो उसमें मैं इसका और भी शॉर्टकट बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए अगर हमें शॉर्टकट नहीं भी आता है तो मल्टीप्लाई बड़ी जल्दी हो रहा है और बड़े आराम से हो रहा है। आप इन रिजल्ट्स को वेरीफाई कीजिए, सीखिए, और अगर आपको ये ट्रिक अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं उतना अच्छा है, ठीक है। लाइक का बटन दबाइए अगर अच्छा लगा है, नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक का बटन दबाइए, और हाँ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, have a blessed day, bye bye.